आज की क्लास में हम बात करेंगे virtual memory के बारे में और virtual memory के साथ साथ इन दो टॉपिक्स के ऊपर भी बात करेंगे कि paging और फ्रेम operating system में क्या होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले virtual memory. Virtual memory होती क्या है? Virtual memory एक मैकेनिज्म है जो कि एक इल्यूजन क्रिएट करती है कि हमारी जो मेन मेमोरी है उसका एक्चुअल साइज काफी बड़ा है। इस बात को मैं एक एग्जांपल के साथ आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारे पास में एक मेन मेमोरी है जिसका ये साइज आपको दिख रहा है। इस मेन मेमोरी के ऊपर हमें क्या करना है, इस P1 process को एग्जीक्यूट करवाना है। एक्चुअली इसे प्रोसेस बोलने से अच्छा रहेगा प्रोग्राम बोलना। ऐसा क्यों, इसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, तो देखते रहें। तो इस P1 programme को या P1 process को मुझे एग्जीक्यूट करवाना है मेन मेमोरी पर। आप देख पा रहे हैं कि मेन मेमोरी का साइज P1 programme से काफी छोटा है, तो अभी के लिए P1 को मेन मेमोरी पे एग्जीक्यूट कराना पॉसिबल नहीं है। Same as P2 and P3 को भी हम मेन मेमोरी के ऊपर एग्जीक्यूट नहीं करवा सकते क्योंकि P2 and P3 का साइज भी मेन मेमोरी से काफी बड़ा है। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम जनरेट होती है कि कैसे हम किसी भी प्रोसेस को जिसका साइज हमारी मेन मेमोरी, मेन मेमोरी मतलब रैम, रैम से काफी बड़ा हो तो कैसे एग्जीक्यूट करवाया जा सकता है। तो इस प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो क्या है, virtual memory. तो अभी के लिए हमें इतना ध्यान में रखना है कि जब भी हमारे पास में जो एग्जीक्यूशन में आने वाले, सॉरी एग्जीक्यूशन में आने वाले जो प्रोग्राम या प्रोसेस है उसका साइज काफी बड़ा हो मेन मेमोरी से, तो virtual memory का कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए हम उसे मेन मेमोरी में एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। तो virtual memory होगा क्या, डेफिनेशन देख लीजिए। Virtual memory is a storage mechanism which offer a user an illusion of having a very big main memory, जो कि हमें क्या एक इल्यूजन प्रोवाइड करती है। कैसा इल्यूजन प्रोवाइड करती है कि हमारी मेन मेमोरी काफी बड़ी है, एक्चुअल में होती नहीं है, सिर्फ एक इल्यूजन है, सिर्फ एक दिमाग में एक कल्पना बन जाती है कि हमारी मेन मेमोरी काफी बड़ी है। It is done by treating a part of secondary memory as a main memory. मतलब क्या हुआ कि हमारी सेकेंडरी स्टोरेज जहां पर कि हमारा प्रोग्राम ऑलरेडी पड़ा है, सेकेंडरी स्टोरेज मतलब हार्ड डिस्क जहां पर कि पड़ा होगा, उस सेकेंडरी स्टोरेज को एज ए मेन मेमोरी की तरह ये यूज में लेकर आता है ये कॉन्सेप्ट, और जिससे क्या होता है कि हमारा रैम का साइज काफी बड़ा हो जाता है और हम अपने किसी भी प्रोग्राम को या प्रोसेस को एग्जीक्यूट करवा पाते हैं। तो कैसे होता है इस चीज को अब हम समझेंगे। इसे समझने के लिए हमें दो कॉन्सेप्ट के बारे में समझना पड़ेगा। एक तो होता है paging का कॉन्सेप्ट और एक कॉन्सेप्ट आता है फ्रेम का कॉन्सेप्ट। तो अब हम इन दोनों कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे जिससे कि हमें virtual memory का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
तो अभी के लिए हमने ये डायग्राम देखा था जिसके अंदर कि हमारे पास में तीन प्रोग्राम थे, P1, P2, P3, तीनों का साइज काफी बड़ा था, मेन मेमोरी के अंदर किसी को भी एग्जीक्यूट करवाना पॉसिबल नहीं था। अब हम क्या करेंगे, virtual memory का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे और हम P1, P2, P3 तीनों को एक साथ मेन मेमोरी में एग्जीक्यूट करके देखेंगे कि कैसे एग्जीक्यूट किया जा सकते हैं। तो जब भी किसी भी प्रोग्राम का साइज काफी बड़ा है, एग्जीक्यूट नहीं करवाया जा पा रहा, तो हम एक कॉन्सेप्ट लेकर आते हैं paging का। paging क्या कहती है कि प्रोग्राम को, प्रोग्राम कहाँ पर पड़ा हुआ है हमारे पास में, सेकेंडरी स्टोरेज में। तो सबसे पहले तो इस बात को क्लियर कर लेते हैं कि प्रोग्राम और प्रोसेस में क्या डिफरेंस होता है। प्रोग्राम क्या होता है? पैसिव प्रोग्राम। जब भी कोई इंस्ट्रक्शन हमारे पास में, कोई इंस्ट्रक्शन हमारे पास में हार्ड डिस्क में पड़ी है तो वो क्या कहलाएगा, प्रोग्राम कहलाएगा। ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो कि हमारे पास में कहां पर है, हार्ड डिस्क में है, सेकेंडरी स्टोरेज में है, तो वो क्या कहलाएगा, प्रोग्राम कहलाएगा। और जब किसी इंस्ट्रक्शंस को या किसी प्रोग्राम को हम मेन मेमोरी में ले जाते हैं, रैम में ले जाते हैं, तो उस टाइम पे वो क्या बन जाती है, प्रोसेस बन जाती है। इसीलिए मैं इसे बार बार प्रोग्राम बोल रहा हूँ। तो प्रोग्राम बोलना ज्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन प्रोसेस बोलकर हम इसे थोड़ा अच्छे से समझ पा रहे हैं, तो मैं इसलिए प्रोसेस भी यूज कर रहा हूँ वर्ड को। क्लियर हुई बात को? तो अब हम बात कर रहे थे P1 हमारे पास में क्या एक प्रोग्राम है जिसे कि मुझे कहां पर एग्जीक्यूट करवाना था, मेन मेमोरी में करवाना था। P1 का साइज बड़ा था, तो हम क्या करेंगे, इस पूरे प्रोग्राम को छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक कर लेंगे और हर पार्ट को किसमें स्टोर करवा लेंगे, पेजेस में स्टोर करवा लेंगे। वो डिपेंड करता है हमारे पेज के साइज के ऊपर। तो पूरे प्रोग्राम को ब्रेक किया और किसमें स्टोर कर दिया, पेजेस के फॉर्म में स्टोर कर दिया। कहां पर कर दिया, सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर कर दिया। सेम एज P2 को, सेम एज P3 को, इन सबको भी हम क्या करेंगे, छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करके पेजेस के फॉर्म में स्टोर करवा लेंगे। तो पेजेस कहां पर स्टोर होते हैं, सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर स्टोर होते हैं, इस चीज को ध्यान में रखेंगे। अब हमारे पास में ये आपको यहाँ पर सेक्शन डिवाइड करते हुए दिख रहे होंगे कि ये हमारे पास में पेज नंबर वन हो गया, पेज नंबर टू हो गया, पेज नंबर थ्री हो गया, पेज नंबर फोर हो गया। सेम एज यहाँ पर भी वन टू थ्री हो गया, सेम एज हेयर हो गया। तो ये हमारे पास में क्या हो गया, तीन अलग अलग प्रोग्राम थे या तीन अलग अलग प्रोसेसेस थी, उसे हमने पेजेस में ब्रेक कर दिया। कहां पर, सेकेंडरी स्टोरेज में। अब हम क्या करेंगे इन पेजेस को, क्योंकि हमें पता है कि जब भी कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है एक बार में तो सारा का सारा एग्जीक्यूट नहीं होगा, टुकड़ों में ही एग्जीक्यूट होता होगा। पहले कोई पहली लाइन एग्जीक्यूट होगी, फिर दूसरी, फिर तीसरी, ऐसे कुछ कुछ पार्ट में एग्जीक्यूट होगा। तो जिस प्रोग्राम की, जिस इंस्ट्रक्शन की या जिस पेज की हमें रिक्वायरमेंट होगी, सिर्फ उसी पेज को हम कहां पर लेके जाएंगे, मेन मेमोरी में लेके जाएंगे, उसे एग्जीक्यूट कराएंगे। जब वो एग्जीक्यूट हो जाएगा तब हम दूसरा पेज को मेन मेमोरी में लेके जाएंगे। इसलिए बारी बारी से हम पेजेस को मेन मेमोरी में लेके जाएंगे, जिससे क्या होगा कि मेन मेमोरी का साइज कम है तो भी हमारा पूरा का पूरा प्रोग्राम मेन मेमोरी में एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इसे देखिए आगे, देखिए कि हमारे पास में ये P1 पूरा प्रोग्राम था, इसे एग्जीक्यूट कराना था। इसका एक पेज था जिसका नाम मैंने A रख दिया।
ये पेज नंबर ए है, इसका पेज का नाम क्या है, बी है। अभी इस प्रोग्राम P1 को एग्जीक्यूट होने के लिए ए और बी को मेन मेमोरी में लेकर आना था। इस पेज नंबर ए के अंदर भी कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है, बी में भी कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है। तो ए और बी को मैं उठाकर कहां पर ले गया, मेन मेमोरी के अंदर ले गया। ये मेरा ए चला गया और ये मेरा बी चला गया। इससे होगा क्या, मेरा प्रोग्राम P1 execute होना स्टार्ट हो गया मेन मेमोरी के अंदर। अभी दो की रिक्वायरमेंट है, और किसी की रिक्वायरमेंट होगी तब हम क्या करेंगे, बाकी पेजेस को भी उठा उठाकर कहां पे ले जाएंगे, मेन मेमोरी में ले जाएंगे। लेकिन अभी दो की जरूरत थी हमें। सेम एज P2 को भी एग्जीक्यूट करवाना चाहता था उसी टाइम पर ही, तो हमने क्या किया, इसका जो पेज था जिसका नाम था एक्स था, उसे उठाकर भी मैं कहां पर ले गया, मेन मेमोरी में ले गया। तो मेरा P2 प्रोग्राम भी उसी वक्त एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हो गया। इसे कॉन्सेप्ट को ही कहते हैं मल्टी प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट। सेम एज मेरा ये P3 को एग्जीक्यूट कराना था तो इसका जो पेज था एक्स उसको भी ले गया, ये भी एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हो गया। तो virtual memory का सबसे बड़ा एडवांटेज आप जो लेंगे वो क्या है, मल्टी प्रोग्रामिंग, कि मल्टीपल प्रोग्राम। पहले देखिए virtual memory का जब तक कॉन्सेप्ट नहीं आया था तब तक तो हम एक सिंगल P1 को भी एग्जीक्यूट नहीं करवा पा रहे थे मेन मेमोरी के अंदर। Virtual memory का कॉन्सेप्ट लाने से हम सिर्फ P1 नहीं, P1, P2, P3 तीनों के तीनों प्रोग्राम को या तीनों के तीनों प्रोसेस को ही हम मेन मेमोरी में एग्जीक्यूट करवाने के लायक हो गए हैं। तीनों एक साथ एग्जीक्यूट हो रही है, मल्टी प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट हो गया। सेकंड एडवांटेज की बात करें virtual memory की, तो हम एक लार्ज साइज की एप्लीकेशन को या लार्ज साइज के प्रोग्राम को भी एग्जीक्यूट करवा पा रहे हैं। कहां पर एग्जीक्यूट करा पा रहे हैं, मेन मेमोरी में एग्जीक्यूट करा पा रहे हैं। तो ये आपके virtual memory के एडवांटेज हो गए। प्रॉब्लम भी है इसके अंदर। प्रॉब्लम क्या है, डिसएडवांटेज क्या है इसकी, स्वैपिंग। स्वैपिंग कैसे, जैसे कि हमने ए वाला एग्जीक्यूट करवा लिया, बी वाला करवा लिया, अब मुझे मान लो यहाँ पर ये पेज नंबर था सी, इसको एग्जीक्यूट करवाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरी मेन मेमोरी तो फिल हो गई, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम लगानी पड़ेगी, स्वैपिंग करनी पड़ेगी। इन चारों में से किसी भी पेज को निकालना पड़ेगा, एक दूसरा पेज यहाँ पर फिट करना पड़ेगा। तो बार बार हमें क्या करना पड़ेगा, स्वैपिंग करनी पड़ेगी, टाइम कंज्यूमिंग होगा। और इस टाइम कंज्यूमिंग के कारण हमारी जो एप्लीकेशन होगी, हमारा जो सिस्टम होगा वो क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। Virtual memory के कारण हम बड़े साइज के प्रोग्राम को तो एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लेकिन इससे हमारी सिस्टम की जो स्पीड होती है वो क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो अब हम बात करते हैं paging की डेफिनेशन की। तो paging होता क्या है, अभी हमने पढ़ा था। paging एक मैकेनिज्म है जिसकी हेल्प से सेकेंडरी स्टोरेज, जिसकी हेल्प से सेकेंडरी स्टोरेज में पड़ी हुई किसी प्रोसेस को मेन मेमोरी में लेकर आया जाता है ताकि उसे एग्जीक्यूट करवाया जा सके। मेन मेमोरी में लाने के लिए मतलब सेकेंडरी स्टोरेज मतलब हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क में कोई एक प्रोसेस पड़ी है, किस फॉर्म में पड़ी है, पेजेस के अंदर पड़ी है। उस पेजेस को उठाकर कहां पर लेकर आएंगे हम, मेन मेमोरी में लेकर आएंगे ताकि वो एग्जीक्यूट हो सके। मेन मेमोरी में क्या पड़े होंगे, फ्रेम्स पड़े होंगे। तो यहाँ पर एक चीज और हमें ध्यान में रखनी है कि हमारा जो पेज का साइज है और जो हमारे फ्रेम का साइज है वो हमेशा इक्वल होना चाहिए। अगर वो इक्वल नहीं होगा तो हमारा पेज जो होगा वो फ्रेम के अंदर कंप्लीटली फिट नहीं हो पाएगा, तो यहाँ पर प्रॉब्लम जनरेट हो जाती है। तो paging का, पेज का साइज और फ्रेम का साइज हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। इस चीज को हमें, हमें ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं फ्रेम्स की। तो फ्रेम्स क्या होता है, मैंने अभी बताया कि जो मेन मेमोरी होती है वो फ्रेम्स में डिवाइडेड होती है। हार्ड डिस्क या सेकेंडरी स्टोरेज जो होगी वो किस में डिवाइडेड होती है, पेजेस में। मेन मेमोरी किस में डिवाइडेड होती है, फ्रेम्स में होती है। फ्रेम्स का काम क्या है, जो सेकेंडरी स्टोरेज से जो हमारे पास पेजेस आए हैं उसे फ्रेम्स में फिट करना, और फ्रेम्स में फिट करने के बाद में सीपीयू उन फ्रेम्स को यूज करके उस पर्टिकुलर प्रोसेस को क्या करता है, एग्जीक्यूट करते हैं। तो जब तक कि कोई प्रोसेस फ्रेम में सेव नहीं होगी तब तक सीपीयू से क्या नहीं करता, एग्जीक्यूशन में नहीं लेकर आता या उसे एग्जीक्यूट नहीं करता। तो ये था कॉन्सेप्ट आपका virtual memory का, paging का और फ्रेम्स का। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.